भारतीय मूल की गार्गी खोड़े नामक 17 वर्षीय सुंदरी ने अमेरिका के प्रतिष्ठित ग्लोबल ब्यूटी अवार्ड्स 2024 के मोस्ट फोटोनिक फेस गुट के अव्वल स्थान पर कब्जा जमाकर सबको चौंका दिया है। गार्गी खोड़े का अकोला और दिग्रस शहर से खास कनेक्शन है। बहरहाल अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर गार्गी को मिली इस अद्भुत सफलता पर पेश है दिग्रस संवाददाता जुबेर खान की यह खास रिपोर्ट।
मूलतः अकोला निवासी लेकिन फिलहाल अमेरिका में रहने वाली अनिवासी भारतीय गार्गी रविंद्र खोड़े इस 17 वर्षीय सुंदरी ने मोस्ट फोटोजेनिक फेस 2024 का पुरस्कार जीतकर भारतीय सौंदर्यता का परचम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर लहरा दिया है। गार्गी ने अमेरिका में आयोजित ग्लोबल ब्यूटी अवार्ड्स इस स्पर्धा में विजेता बनकर एक तरह से अकोला का ही नहीं बल्कि महाराष्ट्र और पूरे भारतवर्ष का नाम रोशन किया है। अमेरिका के वॉशिंगटन राज्य के स्नोकोलमी शहर में हाल ही में मोस्ट फोटोजेनिक फेस के किताब से गार्गी खोड़े को नवाजा गया। आपको बता दें कि गार्गी के पिता रविंद्र खोड़े बतौर व्यवसायी अमेरिका में कार्यरत है। रविंद्र खोड़े यवतमाल जिले के दिग्रस शहर के दीनबाई विद्यालय के छात्र रह चुके हैं। गार्गी की माता, जिनका नाम भक्ति रविंद्र खोड़े है, वो भी अमेरिका में सॉफ्टवेयर कंपनी में जॉब करती है। गार्गी का जन्म अहमदनगर जिले के राहता तालुके के कोल्हार गांव में हुआ था और उसने अकोला पोद्दार स्कूल से प्राथमिक और पूना के पोद्दार इंटरनेशनल स्कूल से हाई स्कूल की शिक्षा ग्रहण की है। बहरहाल गार्गी खोड़े ने अपने आकर्षक सौंदर्य और असाधारण प्रतिभा के दम पर न सिर्फ अपनी सफलता का झंडा गाड़ दिया है बल्कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी भारतीय प्रतिभा का लोहा मनवा दिया है। विभिन्न सौंदर्य स्पर्धाओं में लगातार तीन बार नामांकन और पुरस्कार प्राप्त कर जीत की हैट्रिक लगाने वाली गार्गी पहली भारतीय किशोरी बन गई है। गार्गी के रूप में एक बार फिर से भारतीय सौंदर्य का अंतर्राष्ट्रीय मंच पर गौरव हुआ है। अमेरिका में 28 अप्रैल 2024 को संपन्न हुए ग्लोबल ब्यूटी अवार्ड्स की विभिन्न कैटेगरी में कुल 400 सुंदरियों ने हिस्सा लिया था, जिसमें मोस्ट फोटोजेनिक फेस गुट में चुनी गई अंतिम 11 सुंदरियों में से गार्गी ने अव्वल स्थान पर कब्जा जमाते हुए काबिल तारीफ जीत दर्ज की है।
I would first like to thank my mom for everything. Secondly, Empowering for giving me this opportunity. Thank you so much.
खास बात यह है कि साल 2022 में गार्गी को Miss Redmond Washington United State का पुरस्कार मिला था।
इसके दूसरे साल मेनका सोनी के एम्पावरिंग नॉन प्रॉफिट संस्था द्वारा आयोजित Miss Teen Global Asia India 2023 का पुरस्कार भी उसने जीता था। मात्र 17 साल की उम्र में गार्गी खोड़े ने सौंदर्य स्पर्धा के अंतर्राष्ट्रीय पटल पर अपना नाम अपनी मेहनत के दम पर अंकित किया है। गार्गी की सफलता का राज उसके निरंतर उत्साह और लक्ष्य प्राप्ति के लिए जरूरी समर्पण में निहित है। गार्गी को एक के बाद एक मिल रही सफलता देखने में भले ही आकर्षक और लुभावनी लगे, लेकिन इस कामयाबी के पीछे गार्गी की जिद, कड़ी मेहनत और लगन के साथ ही उसके माता-पिता की बेजोड़ तपस्या और उनका अपनी होनहार बेटी की प्रतिभा पर अटूट विश्वास है। अपने लक्ष्य पर विनम्रता के साथ डटे रहना उसने अपने माता-पिता से ही तो सीखा है। INBCN परिवार गार्गी खोड़े और उसके परिवार को शुभकामनाएं पेश करता है। INBCN news के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।